प्रेश में शिक्षा विभाग में सरकार ने बच्चों की शिक्षा में एजवाफा और बहतर बनाने के लिए कई आधूनिक प्रयास की है शिक्षा विभाग के सरकारी स्कूलों में अब अधिकारी नए मौडिफाइड एप के जरीये निरिक्षन कर रही है 22 मार्च तक जरी रिपोर्ट देखें तो एक भी शिक्षा अधिकारी एप पर ग्रीन जोन हासल नहीं कर पाया एप में नए फीचर्स दिये अधिकारीों को एक महिना बीच चुका है उतके बावजूद अधिकारी विभाग के दिये गए रेंडम चेहनेत स्कूलों का निरिक्षन करने नहीं पहुचे आपको पता दे पहले श्याला संबलन एप में अधिकारी अपनी स्वेच्छा से स्कूलों में निरिक्षन करने चले जाते थे वहाँ की रिपोर्ट बना कर ओनलाइन सब्मिट करते थे लेकिन श्याला संबलन के नए एप में अधिकारीों को स्कूल अलोट की जा रही है यानि अधिकारी को हर महेने विबाग की बताई गई स्कूलों का निरिक्षन करना होगा जो अब शिक्षा अधिकारीों के रिए एक चुनौट है प्रदेश में सरकार ने बच्चों की गुणवत्ता पूर्ण शिक्षा के लिए आदूनिक्ता का तो अपना लिया है लेकिन अभी तक शिक्षा विबाग के अधिकारी उसको पूरी तरह से फॉलो नहीं कर पा रहे है अभी तक एक भी शिक्षा अधिकारी ने ग्रीन जोन हासिल नहीं किया ऐसे में शिक्षा विबाग को सोर गौर करने की ज़रूरत है कैमरा परसन येश के साथ डिमपर शर्मा फसिन्या निउस जैपर